Lecture number 45 of biochemistry first semester course title biomolecules. तो आज हम डिस्कस करते हैं structure and features of DNA double helix, यानी कि जो डीएनए होता है, डबल हेलिक्स डीएनए होता है, उसके स्ट्रक्चर देखते हैं और उसके कुछ फीचर्स भी डिस्कस करते हैं। So in 1953, James D. Watson and Francis Crick proposed a model for physical and chemical structure of the DNA molecule. तो 1953 में, ठीक है, दो साइंटिस्ट थे, जेम्स वॉटसन करके और फ्रांसिस क्रिक करके, उन्होंने क्या प्रपोज किया था, physical and chemical structure of DNA molecule, यानी कि डीएनए मॉलिक्यूल का फिजिकल और केमिकल स्ट्रक्चर प्रपोज किया था। ठीक है, ये दोनों वही साइंटिस्ट है, दो जो दोनों एक डीएनए के स्ट्रक्चर बना रहे हैं। ठीक है, तो आज के डेट में हम सेम चीज़ को फॉलो करते हैं। At the time of Watson and Crick's works, DNA was known to be composed of nucleotides. However, it was not known how the nucleotides form the structure of DNA. तो जब वाटसन और क्रिक ने काम शुरू किया था उस टाइम पे क्या पता था कि जो डीएनए जो होता है उसमें न्यूक्लियोटाइड होता है, ये चीज़ पता था, पर ये नहीं पता था कि ये न्यूक्लियोटाइड कैसे स्ट्रक्चर ऑफ डीएनए यानी कि डीएनए का स्ट्रक्चर बना लेता है। ठीक है, तो उस चीज़ को समझने के लिए इन दोनों ने काम शुरू किया। So they, the, the data they used to help generate the model came primarily from the base composition studies conducted by the Erwin Chargaff and X-ray diffraction studies conducted by Rosalind Franklin and Maurice Wilkins. ठीक है, तो उन्होंने ये जो मॉडल डीएनए का मॉडल जो बनाया था वो कहाँ से बनाया था कि जो पहले से दो अलग-अलग स्टडीज़ हुए थे, ठीक है, बेस कंपोजिशन स्टडीज़ जो कि इरविन शारगाफ ने किया था और एक्सरे डिफ्रैक्शन स्टडीज़ जो रोजालिंड फ्रैंकलिन और मॉरिस विल्किंस ने किया था, उनकी जो स्टडीज़ के रिजल्ट्स है, उस जो डेटा है, इंफॉर्मेशन है, उसके बेसिस पे उन्होंने डीएनए का मॉडल दिया था। ठीक है, तो हम उस जो डी वाटसन और क्रिक ने जो डीएनए का मॉडल का स्ट्रक्चर दिया था उससे पहले हम समझ लेते हैं कि दो उससे पहले दो जो स्टडीज़ हुए थे उसमें क्या कहा गया था। ठीक है, क्योंकि ये दो स्टडीज़ भी इम्पोर्टेंट है। सो, सबसे पहले देखते हैं base composition studies. By chemical treatment, Erwin Chargaff hydrolyzed the DNA of a number of organisms and quantified the purine and pyrimidine released. ठीक है, इरविन शारगाफ ने क्या किया था, जो डीएनए जो होता है उसको हाइड्रोलाइज किया, ठीक है, ब्रेक डाउन किया और उसमें से डिफरेंट ऑर्गेनिज्म से, ठीक है, डिफरेंट ऑर्गेनिज्म से डीएनए लिया था और उसको हाइड्रोलाइज किया, यानी कि ब्रेक डाउन किया और कितना प्यूरिन्स है, कितना पायरिमिडिन्स उसमें से रिलीज हुआ उस चीज़ को क्वांटिफाइड किया, ठीक है, मेजर किया था। So his studies showed, showed, showed that 50% of base were purines and 50% were pyrimidines. तो उसकी स्टडी में क्या पता चला कि जो 50% बेस जो होता है वो प्यूरिन्स होता है, ठीक है, और 50% जो बेस था वो पायरिमिडिन्स देखने को मिला था, ठीक है, उसकी स्टडीज़ में। More important the amount of adenine was equal to the thymine adenine जितना एडिनिन था, और क्या पता चला कि जितना एडिनिन था, उतना थाइमिन के बराबर भी देखने को मिला, ठीक है। And the amount of guanine was equal to the cytosine वैसे ही जितना ग्वानिन था, उतना साइटोसिन भी देखने को मिला, ठीक है। This equivalences have become known as Chargaff rule इस चीज़ को आज के डेट में हम शार्गाफ रूल से, के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब इसका मतलब क्या है कि इसका मतलब क्या है कि A equals to T का मतलब हमेशा ए टी के साथ बॉन्डिंग बनाता होगा, ठीक है? तो इसीलिए जितना ए होगा उतना टी हमें देखने को मिला और जितना जी है, ठीक है, उतना सी के बराबर होता होगा क्योंकि जी सी के साथ बॉन्डिंग बनाता होगा, ठीक है? तो ये कुछ आइडिया यहाँ से पता चला जिसको जो कि आज के डेट में सही है और उसको हम आज के डेट में शार्गाफ रूल के नाम से भी जाना जाता है। In comparison of DNA from different organism, AT ratio is 1 and GC ratio is 1, but the AT by GC ratio typically denoted percent GC varies. ठीक है? तो कंपैरिजन में देखा गया कि A by T जितना A था ठीक है जितना A उतना T के रेशो वन के बराबर देखने को मिला। वन का रेशो वन होने का मतलब ये है कि जितना A होगा उतना T भी होगा ठीक है? इस चीज़ को और समझ लेना। अगर मैं मान लूँ यहाँ पे फिफ्टी ए मिलता है और फिफ्टी टी मिलता है तो अगर हम इसको कैंसिल करोगे तो वन बाय वन आएगा तो इवेंचुअली इसका रेशो वन आता है, ठीक है? तो इसका मतलब वो रेशो वन आने का मतलब है कि जो जितना ए होगा उतना टी के बराबर होगा, ठीक है? और सेम जीसी के केस में भी वही सेम है, ठीक है? पर ए टी अगर हम ए टी और जी सी की रेशो देखें ए और टी दोनों मिला के और जी और सी दोनों मिला के अगर इसकी रेशो देखा जाए तो फिर ये वाला वेरी करता है, ठीक है? ये वाला अलग अलग होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारे सोर्सेज से डीएनए को लिया था, ठीक है? ह्यूमन, कॉर्न, ड्रोसोफिला, इग्लिन, इकोलाई, ठीक है? तो देखा क्या गया था, वही ए जितना ए है उतना टी, जितना जी है उतना सी। थोड़ा बहुत पॉइंट में वेरी करता है क्योंकि एक्सपेरिमेंटल के बेसिस पे भी फ़र्क हो सकता है, पर हम ऑलमोस्ट हम देख सकते हैं कि एग्जैक्ट नंबर है, ठीक है? जितना ए है उतना टी है, जितना सी है, जितना जी है उतना सी है, ठीक है? तो ए टी का रेशो हमेशा ऑलमोस्ट वन है सब में, देखें देखो यहाँ पे one point zero one है, ज़ीरो पॉइंट नाइन है, zero point nine three, one point zero nine है, ठीक है। सेम केस जी सी के केस में भी सेम है, one point zero three, one one, one point zero seven, zero point nine nine, ठीक है। तो ऑलमोस्ट सेम है, पर ए टी और जी सी का अगर हम रेशियो देखा जाए तो फिर one point six seven, one point zero four, one point two, किसी में ज़ीरो पॉइंट एट, किसी में वन आ रहा है, तो यानी कि ये वाला वेरी कर रहा है, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि जितना ए टी होगा उतना जी सी के बराबर होना ज़रूरी नहीं है, ठीक है। जितना ए टी होगा उतना जी सी के बराबर होना ज़रूरी नहीं है, तो इसीलिए वेरी करता है, ठीक है। Because the amount of purine equals to the amount of pyrimidine, the A plus G C plus T ratio is one. हमें पता है कि जितना प्यूरिन होता है, ठीक है, उतना पायरिमिडिन के बराबर होता है, यानी कि ए और जी प्यूरिन हो गया होता है, फिर ये वाला पायरिमिडिन है, ठीक है। तो, तो इसका रेशो भी वन आता है, ठीक है। सो नेक्स्ट स्टडीज, अब इसमें क्या पता चला कि जितना ए है उतना टी, जितना जी है उतना सी, ये पता चला, ठीक है। तो इसका मतलब है कि ए हमेशा टी के साथ बॉन्ड बनाता होगा और जी हमेशा सी के साथ बॉन्ड बनाता होगा, ठीक है। ये वाला आइडिया यहाँ से मिला था। और सेकेंड चीज़ ये है कि X-ray diffraction studies, X-ray diffraction studies किसने दिया था? रोजालिंड फ्रैंकलिन और मॉरिस विल्किंस ने दिया था, ठीक है। तो एक्सरे डिफ्रैक्शन स्टडीज़ में क्या किया था कि एक एक्सरे सोर्स लिया था, बीच में हमारा डीएनए का सैंपल्स रखा और यहाँ पे एक फोटोग्राफिक प्लेट रखा गया था, ठीक है। और इस डीएनए का, डी, जो डीएनए का एटॉमिक स्ट्रक्चर जो होता है उसका इमेज लिया गया, तो कुछ ऐसा पैटर्न देखने को मिला एक्स शेप का, ठीक है, एक्स शेप का पैटर्न देखने को मिला। तो ये वाला एक्स शेप, इस एक्स शेप का मतलब क्या है कि जो डीएनए का स्ट्रक्चर जो होता है वो हेलिकल स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, हेलिकल स्ट्रक्चर का इन पता चला। तो by analysing the photographs Franklin obtained information about the molecule, molecules atomic structure. In particular she concluded that DNA is a helical structure. तो उन्होंने क्या, फ्रैंकलिन ने क्या कहा था कि जो डीएनए का स्ट्रक्चर जो होता है वो हेलिकल स्ट्रक्चर होता है विथ टू डिस्टिंक्टिव रेगुलरिटीज, यानी कि 0.34 नैनोमीटर और 34 नैनोमीटर का along the axis of molecule कुछ रिपीटेशन देखने को मिला, ठीक है। तो मान लो ये वाला डीएनए का स्ट्रक्चर जो है, तो यहाँ पे कुछ कुछ डिस्टेंस का यहाँ पे रेगुलरिटीज देखने को मिला, ठीक है। तो उस चीज़ को, वो चीज़ क्या है वो बाद में जो वाटसन और क्रिक ने मॉडल दिया था उसमें डिस्कस किया हुआ है, ठीक है। तो इसमें क्या पता चला कि दो चीज़ पता चला, एक तो डीएनए का स्ट्रक्चर हेलिकल होता है और दूसरा 0.34 नैनोमीटर और 3.4 नैनोमीटर का एक डिस्टिंक्टिव रेगुलरिटीज आता है, यानी कि इस चीज़ का कुछ रिपीटेशन देखने को मिला, ठीक है। द तो यहाँ पे हम अब वाटसन और क्रिक का डबल हेलिक्स मॉडल जो दिया था डीएनए के लिए, तो उस चीज़ को हम डिस्कस करते हैं। इसमें उसने छः पॉइंट्स, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मेंशन किया था, ठीक है। तो ये वाला जो मॉडल जो है, ये मॉडल के थ्रू जो स्ट्रक्चर दिया था डीएनए का, वो आज भी एक्सेप्टेबल है, आज भी सही है, आज के टाइम पे भी सही है, जो कि हमारे पास आजकल बहुत सारे टेक्नोलॉजीज हैं उसके हिसाब से भी ये सही था, ठीक है। तो इसके बारे में देखते हैं, छः पॉइंट्स है, छः पॉइंट्स को आपको अच्छी तरह से आना चाहिए। सो फर्स्ट पॉइंट क्या है कि the DNA molecule consist of two polynucleotide chains wound around each other in right handed double helix, ठीक है।
तो क्या कहने का मतलब है कि इस डीएनए मॉलिक्यूल्स में दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन होता है, ठीक है, दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन होता है। यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन और ये दूसरा पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन है, ठीक है। तो दोनों पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन आपस में ऐसे ट्विस्टेड हुआ है, ठीक है, किस हैंड शेप में, राइट हैंडेड डबल हेलिक्स में, ठीक है, यानी कि right handed double helix shape में ट्विस्टेड हुआ है, ठीक है। That is viewed on one end from either end and two strand, uh, mm, two strand wind around each other in a clockwise, यानी कि क्लॉकवाइज फैशन में, यानी कि राइट हैंडेड फैशन में ऐसे ट्विस्टेड हुआ है, ठीक है। फर्स्ट पॉइंट ये कहा था। सेकेंड पॉइंट में क्या, क्या कहा था कि सेकेंड पॉइंट में क्या कंक्लूजन दिया था कि the two chains are anti parallel, दो चेन्स जो होता है वो एंटी पैरेलल होता है, ठीक है, यानी कि वो अपोजिट पोलरिटी होता है, यानी कि एक साइड पे five prime three prime end, end होगा तो फिर दूसरे वाले में थ्री प्राइम से फाइव प्राइम होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक साइड पे अगर फाइव प्राइम थ्री प्राइम होगा तो दूसरा वाला थ्री प्राइम से फाइव प्राइम जा रहा है, ठीक है। तो एक वाला ऐसे जा रहा है, ये पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन ऐसे रन हो रहा है और दूसरा ऐसे रन हो रहा है, ठीक है। तो दोनों एंटी पैरेलल है। Two strands are oriented in opposite direction, देख सकते हैं ऑपोजिट डायरेक्शन में ओरिएंटेड है, with one strand oriented in 5 prime to 3 prime way and other strand oriented in 3 to 5 prime, ठीक है। मोर सिंपली इस चीज़ को आप भूल जाओ, इस लाइन वाला आप कंफ्यूज करोगे इस चीज़ को, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि दो, अ, डीएनए में दो, अ, पॉलीन्यूक्लियोटाइड स्ट्रैंड होता है जो कि ऑपोजिट डायरेक्शन में रन करता है, ठीक है, एंटी पैरेलल होता है। सेकेंड पॉइंट ये चीज़ है। थर्ड पॉइंट क्या है कि the sugar phosphate backbones are on the outside of the double helix while with the base oriented towards the central axis. अब शुगर फॉस्फेट का जो बैकबोन जो होता है वो कहाँ पे शो किया हुआ है? शुगर फॉस्फेट बैकबोन जो है वो आउटसाइड की तरफ है, डबल हेलिक्स के आउटसाइड की तरफ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाला आउटसाइड की तरफ है, ठीक है, बाहर की तरफ है शुगर फॉस्फेट बैकबोन। यहाँ पे भी आप देखोगे केमिकल स्ट्रक्चर में भी, तो ये शुगर फॉस्फेट, शुगर फॉस्फेट का जो बैकबोन जो है वो आउटसाइड है डबल हेलिक्स के, with the base oriented towards the central axis. अब जो बेस जो होता है वो कहाँ पे ओरिएंटेड है, कहाँ पे, अ, फेस किया हुआ है, सेंट्रल एक्सिस की तरफ, ठीक है, यानी कि बीच की तरफ ऐसे ओरिएंटेड हुआ है। The base of both chains are flat structure oriented perpendicular to the, uh, to the long axis of the DNA so that they are stacked like pennies on the top of one another following the twist of the helix. तो जो बेस जो होता है वो बेस जो होता है वो फ्लैट है, ठीक है, फ्लैट स्ट्रक्चर में है, और जैसे कि ऐसे, अ, ओरिएंटेड हुआ है जैसे कि आप इमेजिन कर सकते हैं जब आप कॉइन एक के ऊपर एक रखते हैं तो वैसे ही ये जो बेसिस जो होता है एक ऐसे ही, अ, व्यू देता है, ठीक है। तो ऐसे ही स्टैक हुआ है एक के ऊपर एक फ्लैट स्ट्रक्चर में, ठीक है, फ्लैट में।
फोर्थ पॉइंट क्या है? The base in which of the two polynucleotide chains are bonded together by hydrogen bonds which are relatively weak chemical bond ठीक है? अब दो बेस कैसे आ, आ, दो बेस कैसे जुड़े हुए हैं? थ्रू हाइड्रोजन बॉन्ड्स के थ्रू ठीक है? तो हमेशा देखना कि जो एडिनिन जो है वो थाइमिन के साथ बेस पेयर बना लेता है विथ टू हाइड्रोजन बॉन्ड्स और ग्वानिन जो होता है वो साइटोसिन के साथ बेस पेयर बना लेता है ठीक है? विथ थ्री हाइड्रोजन बॉन्ड्स ठीक है? यहाँ पे लिखा है the specific base pairing observe are A bonded with T and G bonded with C the specific A T and G C pairs are called complementary base pair तो हमेशा हमेशा ये देखने को मिला कि एडिनिन जो होता है वो हमेशा थाइमिन के साथ बॉन्ड बना लेता है हाइड्रोजन बॉन्ड बना लेता है बॉन्ड बना लेता है, दो हाइड्रोजन बॉन्ड बना लेता है और ग्वानिन जो होता है वो साइटोसिन के साथ थ्री हाइड्रोजन बॉन्ड बना लेता है, ठीक है? तो ये ये हमेशा स्पेसिफिक होता है, ठीक है? ये नहीं होता कि एडिनिन साइटोसिन के साथ बॉन्ड बना लेना और और थाइमिन जो होता है वो ग्वानिन के साथ या ग्वानिन जो है एडिनिन के साथ बॉन्ड बना लेता है, ठीक है? तो ऐसा नहीं होता है कि जो एडिनिन होता है वो हमेशा थाइमिन के साथ बॉन्ड बना लेता है और वैसे ही ग्वानिन जो होता है वो हमेशा साइटोसिन के साथ बॉन्ड बना लेता है, ठीक है? तो इसी चीज़, इसीलिए इस चीज़ को कम्प्लीमेंट्री बेस पेयर कहते हैं। फिफ्थ पॉइंट क्या है कि जो अब डीएनए के मेजरमेंट्स के बारे में डिस्कस किया है फिफ्थ पॉइंट में the base pairs are 0.34 nanometer nanometer apart in the DNA helix. अब दो जो दो बेस पेयर डीएनए में दो बेस पेयर होता है, उन दोनों के बीच में डिस्टेंस जो होता है वो कितना होता है? 0.34 नैनोमीटर होता है, ठीक है? A complete 360 turn of the helix takes 3.4 nanometer. अगर हम एक कंप्लीट uh, टर्न देखा जाए, ठीक है, एक कंप्लीट 360 टर्न की टर्न को देखा जाए तो फिर उसका लेंथ कितना होता है? 3.4 नैनोमीटर होता है, ठीक है? 3.4 नैनोमीटर में एक कंप्लीट टर्न हो जाता है, ठीक है, हेलिक्स का। Therefore there are 10 base pairs per turn. तो इसीलिए वहाँ पे कितना आता है ऐसे हर एक टर्न में, ठीक है, हर एक कंप्लीट टर्न में एक ये बेस पेयर जो होता है वो टोटल 10 आता है, ठीक है। The external diameter of the helix is 2 nanometer. अगर हम डायमीटर मेजर करें, यहाँ से यहाँ तक मेजर करें तो डायमीटर जो होता है वो 2 नैनोमीटर होता है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं सेंट्रल एक्सिस तक 1 नैनोमीटर है, तो इस सेंट्रल एक्सिस से इस साइड तक 1 नैनोमीटर, ठीक है। तो कहने का मतलब डायमीटर जो होता है वो 2 नैनोमीटर होता है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट मेजरमेंट्स है, आपको याद रखना है। अब सिक्स पॉइंट में क्या कहा है कि because of the क्या कहा है कि because of the way the bases bond with each other the two sugar phosphate backbones of the double helix are not equally space from one another along the helical axis. अब जो बे, बेस जिस तरह से बेस बॉन्ड हुआ है उसकी वजह से जो दो शुगर फॉस्फेट बैकबोन होता है डबल हेलिक्स का, वो इक्वली स्पेस नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ स्पेसिंग है वो बराबर नहीं होता है, ठीक है। एक यहाँ पे ज़्यादा स्पेस देखने को मिलता है और उसके बाद थोड़ा शॉर्ट स्पेस देखने को मिलता है, फिर ज़्यादा स्पेस देखने को मिलता है, ठीक है। This unequal spacing result in grooves of unequal size between the backbone. One groove is called major groove and the other and the other the minor groove, ठीक है। तो जो एक ग्रुप बन जा ग्रुप बन जाता है उस छोटे वाले को माइनर ग्रुप कहते हैं जो कि नैरो होता है, और जो बड़ा ग्रुप बनता है उसको हम मेजर ग्रुप कहते हैं, ठीक है, जो एक वाइडर होता है, ठीक है, वो थोड़ा बड़ा होता है, ठीक है। The bases the edges of the base pair in the grooves to, ये वाला चीज़ को लास्ट पॉइंट को आप भूल जाओ क्योंकि ये वाला चीज़ भी आपको कंफ्यूज करेगा अभी, ठीक है। फिलहाल के लिए ये याद रख लेना कि माइनर ग्रुप और मेजर ग्रुप होता है डीएनए में, ठीक है। सिक्स पॉइंट तो ये छः पॉइंट था अभी डीएनए डबल हेलिक्स के बारे में जो कि वाटसन और क्रिक ने कंक्लूजन दिया था, वाटसन और क्रिक की मॉडल से पता चला। और इसीलिए इसी डीएनए के स्ट्रक्चर के ऊपर काम करने के लिए जेम्स वाटसन और फ्रांसिस क्रिक को, जिन्होंने डबल हेलिक्स का स्ट्रक्चर दिया था, और साथ में मॉरिस विल्किंस जो ने मॉरिस विल्किंस जिसने डीएनए के एक्सरे डिफ्रैक्शन स्टडीज़ की थी, उस उस लिए, ठीक है, उस वजह से उनको 1962 में नोबेल प्राइज़ मिला फिजियोलॉजी एंड मेडिसिन में, ठीक है। पर रोजलिन फ्रैंकलिन को नहीं मिला, जो कि एक्सरे डिफ्रैक्शन स्टडीज़ ज़्यादातर इसने किया था, ठीक है, ये इसने किया था, तो इसको नहीं मिला। क्यों नहीं मिला? बहुत ही डिबेट है साइंस में। कुछ कहते हैं कि जो नोबेल प्राइज़ जो होता है वो डेथ के बाद नहीं देता है, ठीक है, क्योंकि ये जो नोबेल प्राइज़ 1962 में देने से ठीक चार साल पहले रोजालिंड फ्रैंकलिन की डेथ हुई थी, तो नोबेल प्राइज़ जो होता है वो डेथ के बाद नहीं दिया जाता था, ठीक है, तो इसीलिए कहते हैं कि नहीं दिया। फिर कुछ लोग कहते हैं कि उसकी जो रोजालिंड फ्रैंकलिन की जो काम जो है वो क्योंकि मॉरिस विल्किन के साथ किया था तो उसकी कंट्रीब्यूशन पे बहुत ज़्यादा डिबेट चल रहा है, ठीक है। एग्जैक्ट कंट्रीब्यूशन पता नहीं है, पर अभी भी डिबेट चल रहा है। एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है साइंस में। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं कोड कर्व क्या होता है। स्पेसिफिकली हम डीएनए की बात करते हैं, कोड कर्व क्या होता है।